what is IP address IP address देखिए आप यहाँ पर देख भी रहे हैं चित्र में नहीं पहले मैं आपको बता जेता हूँ मैं बात कर रहा हूँ IPv4 की अभी क्योंकि 1998 में IPv6 आ चुका है तो इसी लिए मैं IPv6 भी बताऊंगा आपको पहले आप समझ दीजे IPv4 जो है 32 बिट का इंटरनेट एडरेस होता है जो आपका कोई भी होस्ट हो होस्ट मतब होता है आपका घर का कंप्यूटर जिसके सामने आप बैटके देख रहे हैं दूसरा होता है कि जब आप अपना क्मिनिकेशन शुरू करते हैं तो दुनिया में सैंकड़ो राउटर है राउटर का काम क्या होता है यह आपके पैकेट को सही जगा राउट करना यह उसको रास्ता दिखाना तो यह आपको यूनिकली 32 एडरेस आपके सिस्टम को यूनिकली पहचानता है यही काम है इसका इसमें देखेगा कि जो पॉर्षन यह पहले बता दू यह कैसे 32 है यह 8 bit है dot art bit dot art bit dot art bit कितने हो गया 8 forza 32 bit हो गई ठीक है जी इसी तरीके से IPv6 जो होता है वो 128 bit का होता है जान रखेगा यह 128 bit का IPv6 का पैकेट जो एडरेस होता है वो यह होता है इसका एडरेस जो होता है वो 8 forza 32 32 आपके bit हो गया इसमें तो यहाँ पर कितना हो गया आपके यह 8 8 और इसमें अलग अलग अडरेस वो होती है classes होती है class A, class B, class C, class D, class E ऐसे classes होती है और सबके जो addresses है वो बिल्कुल particular define है इससे पता चल जाता है कि यह कौन से class का अडरेस है हम यह बात कर रहे थे कि यहाँ से लेकर यहाँ तक यह तो आपको network address बताता है और यह जो portion है इसको हम कहते हैं यह हो गया network network address इसको हम कहते हैं host address ठीक है जी मतलब जो portion इस पूरे portion का जो host यह router को बताता है आपका computer होगा यह router होगा इन दोनों को जो बताएगा उसको हम कहेंगे यह IP address ठीक है जी और इसके बाद यह जो portion है इसको हम कहेंगे host ID यह होगे आपका net ID यह होगे आपका host ID यह net ID यह host ID ध्यान रहेगा ओके IP address फिर से बता देता हूँ यह आपका connection एक network से कौन सा आपका device किस network में है और कौन सा कौन से network में आपका कौन सा device है यह IP address आपको बताएगा एक चीज़ और बता देता हूँ इसको देखिए एक IP address इस IP का मतलब है internet protocol यह numbers है जो किसी भी network में आपका device कौन सा है पहले तो यह network पे आएगा यहां से आपका network पता चलेगा और इसके बाद इससे पता चलेगा कि आपका host कौन सा आपका computer कौन सा है यह आपका device कौन सा है तो इसी IP address का use करके पूरे internet पे या पूरे network पे आप बात करते हैं